हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हाई कोर्ट की बड़ी भर्ती आ चुकी है। हाई कोर्ट के लिए, जिस हाई कोर्ट के लिए इंतजार कर रहे थे, बड़ी भर्ती आ चुकी है टाइपिस्ट के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए, इन दोनों के लिए बड़ी भर्ती है। इसमें परीक्षा भी नहीं होगा। हाँ, आप सही देख रहे हैं, इसमें परीक्षा भी नहीं, बिना परीक्षा के भर्ती होगी, यानी कि परीक्षा नहीं होगा। टाइपिस्ट की भर्ती होगी, स्टेनोग्राफर की भर्ती होगी। इसके बारे में क्या जानकारी है, किस किस को कौन कौन भर सकता है, आप भर सकते हैं या नहीं भर सकते, कौन भर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्या होगी, किस प्रकार के इसके स्टीम होगी, इसकी स्टीम किस प्रकार की होगी सिलेक्शन की, और इत्यादि संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो को बने रहें, वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक कर देता था। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। देखिए, पोस्ट कौन कौन सी है, टाइपिस्ट या कॉपिस्ट। सिविल कोर्ट के लिए टाइपिस्ट या कॉपिस्ट की पोस्ट जो सत्रह पोस्ट के लिए है। बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री आपकी होनी चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से बैचलर डिग्री होनी चाहिए। इसके लिए 40 वर्ड पर मिनट और 30 वर्ड पर मिनट, इंग्लिश में 40 वर्ड पर मिनट और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। Court reader cum deposition writer के लिए 14 पोस्ट है, इसके लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए और 40 word per minute English typing और 30 word per minute Hindi typing होनी चाहिए। डिपोजिशन टाइपिस्ट सिविल कोर्ट के लिए 218 पोस्ट हैं, इसके लिए bachelor degree in any in India bachelor degree होनी चाहिए। English typing 40 word per minute, Hindi typing 30 word per minute. Stenographer, English stenographer in civil court के लिए तीन सौ संतानवे पोस्ट है, इसमें भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए और स्टेनोग्राफर स्पीड 80 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, यानी कि शॉर्ट हैंड स्पीड 80 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। Stenographer English for judicial academy के लिए दो पोस्ट केवल है, इसके लिए भी ग्रेजुएशन मांगा है और स्टेनो की स्पीड 40 वर्ड पर मिनट शॉर्ट हैंड की स्पीड और टाइपिंग की स्पीड 40 वर्ड पर, शॉर्ट हैंड की स्पीड 80 वर्ड पर मिनट और टाइपिंग की स्पीड 40 वर्ड पर मिनट। इसके बारे में आप यहाँ देख सकते हैं। आगे इसकी विज्ञापन संख्या है दो दो हज़ार चौबीस और तीन दो हज़ार चौबीस। एक टाइपिस्ट के लिए है विज्ञापन संख्या और एक स्टेनोग्राफर के लिए, तो दो दो हज़ार चौबीस और तीन दो हज़ार चौबीस दो विज्ञापन संख्या है। एक तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि एक मार्च से एप्लीकेशन प्रारंभ होगा, अभी एप्लीकेशन शुरू नहीं हुआ है, एक मार्च से शुरू होगा, इकतीस मार्च 2024 तक एप्लीकेशन चलेगा और लास्ट फी पेमेंट करने की भी लास्ट डेट इकतीस तारीख तक ही होगी, इकतीस मार्च तक ही। इसके लिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से पाँच सौ रुपये की फीस ली जाएगी, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी से, तथा एससी एसटी से एक सौ पच्चीस रुपये की फी ली जाएगी, जो online credit card, debit card इत्यादि ऑनलाइन माध्यम से होगा। एज लिमिट की बात करें तो 21 से 35 साल, मिनिमम इकतीस इक्कीस साल और अधिकतम 35 साल, 21 से 35, 21 से 35 ईयर्स, एक एक दो हज़ार चौबीस को, यानी कि 1 जनवरी 2024 को 21 से 35 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए।
मैंने डेट के बारे में आपको बता दिया, इकतीस सॉरी एक मार्च से लेकर इकतीस मार्च तक। इसके लिए English stenographer civil courts and judicial academy दोनों के लिए इंग्लिश स्टेनोग्राफर इंग्लिश स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट है तो स्टेनोग्राफर के लिए सेवेंथ पीआरपीसी के लेवल फोर होगा। लेवल फोर होगा जो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार के लिए, यानी कि लेवल फोर की वैकेंसी होगी, अच्छी खासी मिलेगी आपको, पैसे अच्छे मिलेंगे आपको। ग्रेजुएशन मैंने बताया, ग्रेजुएशन मांगा इसमें इसमें 80 वर्ड शॉर्ट हैंड की स्पीड 80 वर्ड चाहिए और 40 word per minute English and English and English की टाइपिंग स्पीड चाहिए आपको। उसके बाद वैकेंसी की बात करें, देखें इंग्लिश स्टेनोग्राफर सिविल कोर्ट के लिए इंग्लिश स्टेनोग्राफर टोटल तीन सौ संतानवे वैकेंसी है, जो कैटेगरी वाइज यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं। यूआर के लिए 122, बीसी फर्स्ट के लिए, बीसी सेकंड के लिए, एससी के लिए 60, एसटी के लिए 145, ईडब्ल्यूएस के लिए 30, इस प्रकार से देख सकते हैं अपने कैटेगरी में। इंग्लिश स्टेनोग्राफर जो जुडिशियल एकेडमी के लिए इंग्लिश स्टेनोग्राफर हैं उनके लिए केवल दो पोस्ट हैं और कैटेगरी वाइज यहाँ पर देख सकते हैं, एक यूआर के लिए है, एक और एक एसटी के लिए है, बाकी किसी के लिए नहीं है। एग्जामिनेशन फी की बात करें तो 500 और 125 मैंने बता दिया। E W E W S, B C first, B C second और कैटेगरी और यू आर कैटेगरी के लिए जनरल के लिए सबसे पाँच सौ रुपये लिया जाएगी, जबकि एस सी एस टी से केवल एक सौ पच्चीस रुपया लिया जाएगा, मैंने बता दिया आपको। ई में payment debit card, credit card इत्यादि किसी भी ऑनलाइन माध्यम से होगा, ऑफलाइन माध्यम से स्वीकार नहीं किया जाएगा। देखिए अब मेन मुद्दा यह है कि एग्जाम्स होगा या नहीं होगा, तो एग्जाम्स इसमें नहीं होगा, केवल आपकी स्किल होगी। एग्जाम्स कोई एग्जाम आपसे नहीं लिया जाएगा, स्किल होगी। स्टेनोग्राफर के लिए ये है, स्टेनोग्राफर के लिए test of stenography and typing 90 marks का और पर्सनालिटी टेस्ट एंड इंटरव्यू 10 मार्क्स का, 90 मार्क्स का, 90 मार्क का स्टेनो टेस्ट होगा, 90 मार्क्स का, और 10 मार्क का पीटी टेस्ट होगा 10 मार्क्स का, यानी कि टोटल 100 मार्क्स का मेरिट बनेगी। 100 मार्क्स की मेरिट बनेगी, उसमें से 90 मार्क्स क्या होगा, short hand speed. Short hand speed कम से कम 80 होनी चाहिए आपकी, 80 से ज़्यादा कितना है उस पर मार्क्स मिलेगा और टोटल 90 मार्क्स आपको मिल सकता है। जो स्पीड टाइपिंग टेस्ट है वो कम से कम 40 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग टेस्ट होनी चाहिए, उसके लिए कोई भी आपसे मार्क नहीं दिया जाएगा, उसके लिए वो क्वालिफाइंग होगी। ये केवल शॉर्ट हैंड की मार्क्स होगी 90 मार्क। 10 मार्क्स जो है कि आपसे इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू का मार्क्स 10 नंबर में होगा और टोटल 100 मार्क्स पर आपकी मेरिट बनेगी और 100 मार्क्स पर मेरिट बनकर तैयार हो जाएगी, उसमें आपको शॉर्ट लिस्ट कर लिया जाएगा। मैंने बता दिया ये सब चीज़ें, वही चीज़ लिखी हुई, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं वीडियो को पास करके।
टाइपिंग या कॉपिस्ट, अब स्टेनोग्राफर के मैंने बता दिया, अब टाइपिस्ट के लिए देखिए, टाइपिस्ट या कापिस्ट कापिस्ट जिसे कहते हैं सिविल कोर्ट्स के लिए, इसके लिए टोटल सत्रह पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ देख कर सकते हैं। Court reader cum deposition writer के लिए टोटल चौदह पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ देख सकते हैं। और डिपोजिशन टाइपिस्ट सिविल कोर्ट के लिए टोटल 218 पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं वीडियो को पास करके। टाइपिस्ट या कॉपिस्ट सिविल कोर्ट के लिए पे लेवल की बात करें तो ये भी फोर लेवल लेवल फोर की वैकेंसी ये भी है, लेवल फोर की वैकेंसी ये भी है, इसमें भी आपको लेवल फोर दिया जाएगा, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ अच्छी आपको पेमेंट दी जाएगी। हमने बताया ग्रेजुएशन है, इसके लिए स्पीड इंग्लिश की चालीस word per minute English English की टाइपिंग होगी और तीस वर्ड पर मिनट कम से कम में हिंदी की टाइपिंग होगी, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग आपसे ली जाएगी। कोर्ट रीडर कम डिपोजिशन के लिए वहीं लेवल फोर की वैकेंसी वहीं वाली वही चीज़ है, चार चालीस और तीस स्पीड यहीं भी है इंग्लिश और हिंदी। डिपोजिशन टाइपिस्ट के लिए सिविल कोर्ट में ये भी वही है, इस लेवल ये लेवल टू की वैकेंसी और उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ लेवल टू की वैकेंसी है। ग्रेजुएशन इसके लिए भी है और ये चालीस वर्ड पर मिनट और तीस वर्ड पर मिनट यहाँ भी है। इंग्लिश में चालीस वर्ड पर मिनट, हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट। तो यही है टाइपिंग के लिए आपको, टाइपिंग के लिए कम से कम चालीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और कम से कम तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में आपको देना होगा। इससे कम देंगे तो फेल हो जाएंगे, इससे अधिक देंगे आपको नंबर मिलेगा, नाइन्टी मार्क्स टोटल मिल सकता है। इंटरव्यू में दस मार्क्स मिलेगा आपको, इंटरव्यू भी होगा दस मार्क्स मिलेगा और टोटल नब्बे मार्क्स पर आपकी मेरिट बनेगी। मेरिट बनने के बाद आपको आपको शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा। यही चीज़ सब चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, आप वीडियो को पास करके पढ़ सकते हैं। और हिंदी की बात करें, इंग्लिश में तो कोई फंड होता नहीं, हिंदी की बात करते कृतिदेव जीरो वन जीरो फंड पर आपकी टाइपिंग ली जाएगी। ये high court of Jharkhand Ranchi, high court Ranchi high court का है वैकेंसी है, Jharkhand high court of Jharkhand Ranchi. तो दोनों ही वैकेंसी जो है कि स्टेनो की भी वैकेंसी और टाइपिस्ट की वैकेंसी, दोनों वैकेंसी रांची हाईकोर्ट के अर्थात झारखंड हाईकोर्ट की वैकेंसी है। लेकिन अगर आप झारखंड से बाहर के हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आपको यूआर में जनरल में काउंट किया जाएगा, आपको यूआर अनरिजर्व कैटेगरी में काउंट किया जाएगा, आपको कैटेगरी का आरक्षण नहीं मिलेगा, एससी एसटी ओबीसी इत्यादि का आरक्षण नहीं मिलेगा। आप किसी भी कैटेगरी से हो, अगर झारखंड से बाहर के हैं तो आपको यूआर में काउंट किया जाएगा, अनरिजर्व में काउंट किया जाएगा। बाकी इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अगर इस किसी प्रकार की आपको कंफ्यूजन इसमें है तो वीडियो के कमेंट में कमेंट कर दीजिए, मैं आपको जवाब दे दूंगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलती रहे। धन्यवाद।